नमस्ते, Bolti books with Anjali channel पर आपका स्वागत है। आज का विषय है परमाणु और तत्व। आज विज्ञान की कक्षा में हम प्रकृति की हर चीज के निर्माण की सबसे छोटी इकाई परमाणु यानी Atom के बारे में सीखेंगे। परमाणु पदार्थ या matter की मूल इकाई है। आओ काव्या, रिया, सनी और सुमित के साथ सीखते हैं। हमारी प्रकृति में बहुत तरह की चीजें हैं। जिस हवा में हम सांस लेते हैं, जो भोजन हम खाते हैं, पत्थर, तारे, बादल, पौधे, जानवर और हम सब पदार्थ से बने हैं। पदार्थ के तीन रूप हैं। ये तीन रूप हैं ठोस या solid जैसे चट्टान, तरल या liquid जैसे पानी और गैस जैसे हवा है। इन रूपों को पदार्थ की अवस्थाएं यानी स्टेट्स ऑफ matter कहते हैं और पदार्थ से ही सब कुछ बना है। पदार्थ में द्रव्यमान या mass होता है और पदार्थ जगह घेरता है। काव्या ने पूछा, क्या पदार्थ के छोटे-छोटे हिस्से किए जा सकते हैं? मीरा मैम ने बताया, हाँ, पदार्थ की सबसे छोटी इकाई या हिस्से को परमाणु कहते हैं। परमाणु या Atom आकार में बहुत छोटे होते हैं। हम उन्हें अपनी आंखों से नहीं देख सकते और बहुत शक्तिशाली सूक्ष्मदर्शी का इस्तेमाल करके भी नहीं देख सकते। परमाणुओं को छोटी-छोटी गोल गेंदों की तरह दिखाते हैं और अंग्रेजी के एक या दो अक्षरों को परमाणु के प्रतीक चिन्ह यानी सिंबल की तरह लिखते हैं। अलग-अलग रंगों के गोलाकार परमाणुओं के प्रतीक हैं। अलग-अलग तरह के परमाणुओं की माप यानी साइज में अंतर होता है। यह सिर्फ एक चित्र है यह समझाने के लिए कि अलग-अलग तरह के परमाणु अलग-अलग माप के होते हैं। हर तरह के परमाणु के प्रतीक के लिए एक या दो अक्षरों का उपयोग किया जाता है। इस वीडियो के अंत में इन परमाणुओं के पूरे नाम उनके प्रतीक चिन्ह के साथ दिए गए हैं। अगर हम परमाणु नहीं देख सकते हैं तब परमाणुओं से पदार्थ और चीजें कैसे बन सकती हैं? काव्या ने पूछा। बहुत सारे परमाणु आपस में जुड़ते हैं और पदार्थ बनाते हैं और तब हमें एक चीज की तरह, एक सामान की तरह दिखाई देते हैं। पदार्थ कैसे बनेगा, आओ एक गतिविधि से समझते हैं। तुम सब एक खाली कागज के बीच में अपनी पेंसिल से एक बहुत छोटा बिंदु या डॉट लगाओ और उसे ध्यान से देखो।
रिया ने कहा, मुझे मेरा बिंदु नहीं मिल रहा। अब इस बिंदु के आसपास और कई सारे बिंदु लगाओ। अब देखो क्या दिखाई देता है, मीरा मैम ने पूछा। काव्या ने अपनी कॉपी दिखाते हुए कहा, हाँ, अब मैं कागज़ में बिंदुओं से भरी एक गहरे रंग की जगह देख सकती हूँ। एक दूसरे के आसपास बने कई बिंदु उस जगह को गहरा रंग का बनाते हैं। हाँ, हम हर एक परमाणु को अलग-अलग नहीं देख सकते, लेकिन जब खरबों परमाणु एक दूसरे के आसपास होते हैं और खास तरीके से जुड़ जाते हैं, तब हमें चीजें दिखाई देती हैं। सुमित ने पूछा, क्या परमाणु के और भी छोटे भाग हो सकते हैं? मीरा मैम ने बताया, परमाणु तीन बहुत छोटे कण प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से बना है। इन्हें अवपरमाण्विक कण कहा जाता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन परमाणु के बीच में बहुत छोटी जगह नाभिक यानी nucleus में रहते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर लगातार घूमते हुए इलेक्ट्रॉन बादल बनाते हैं। इलेक्ट्रॉन की गति बहुत तेज होती है और ये नाभिक के चारों तरफ एक बड़े क्षेत्र में घूमते हैं। अलग-अलग तरह के परमाणु में इन अवपरमाण्विक कणों यानी subatomic particles की संख्या अलग होती है। परमाणु कैसे जुड़ सकते हैं, ये व्यवहार परमाणु के अवपरमाण्विक कण यानी subatomic particles ही तय करते हैं। अगर हम परमाणु को एक गोल गेंद मान लें तो गेंद के बीच में या केंद्र को परमाणु का नाभिक माना जा सकता है और केंद्र से गेंद के बाहरी सतह तक का पूरा क्षेत्र तेजी से घूमते इलेक्ट्रॉनों की जगह है, यानी इलेक्ट्रॉन बादल। इस चित्र में परमाणु का नाभिक नीले रंग का है और हरा, लाल, सफेद इलेक्ट्रॉन बादल है। यहाँ चित्र में परमाणु का इलेक्ट्रॉन बादल या इलेक्ट्रॉन क्लाउड मॉडल समझाया गया है। इलेक्ट्रॉन बहुत तेजी से परमाणु में उसके नाभिक या nucleus के चारों ओर चक्कर लगाता है और यह बादल जहाँ जितने गहरे रंग का है वहाँ इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना उतना अधिक है। नीले रंग में नाभिक दिखाया गया है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं।
पृथ्वी पर 118 तरह के परमाणु खोजे गए हैं। इनमें से बानवे प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं और बाकी कृत्रिम या मैन मेड हैं। ये परमाणु प्रकृति में तत्वों यानी Elements और यौगिकों यानी compounds के रूप में मिलते हैं। ये तत्व क्या होता है? सनी ने पूछा। जब केवल एक ही तरह के परमाणु आपस में जुड़ते हैं तो वे तत्व बनाते हैं। उदाहरण के लिए जेवर बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाला सोना एक तत्व है, क्योंकि यह सिर्फ़ सोने के परमाणुओं से बना है। यहाँ आप देखिए इस चित्र में सोने के परमाणु आपस में जुड़कर सोना बना रहे हैं और इस सोने का उपयोग जेवर या हार बनाने के लिए किया गया है। इसी तरह से तत्व का और एक उदाहरण है लोहा। यह सिर्फ़ लोहे के परमाणुओं से बना है। हम कई तरह के औज़ार और मशीनें बनाने के लिए लोहे का उपयोग करते हैं। लोहे के परमाणु आपस में जुड़कर लोहा बनाते हैं और लोहा तत्व से हम बहुत सारा सामान जैसे कई तरह के उपकरण और औज़ार बना सकते हैं। बहुत सारे परमाणु खास तरीके से एक साथ जुड़ते हैं। परमाणु किस तरह से एक दूसरे से जुड़े हैं, यह भी एक ज़रूरी बात है। कार्बन तत्व प्रकृति में दो चीज़ों, हीरा और ग्रेफाइट के रूप में पाया जाता है। यह दोनों सिर्फ़ कार्बन के परमाणुओं से ही बने हैं, लेकिन इनमें परमाणु अलग-अलग तरीके से जुड़ते हैं। इस चित्र में आप देख सकते हैं, कार्बन के परमाणु हीरा और ग्रेफाइट दोनों में अलग तरह से जुड़े हैं। यहाँ पर अलग-अलग तरह के परमाणु उनके नाम और प्रतीक चिन्ह के साथ दिखाए गए हैं, जैसे hydrogen, sodium, mercury, iodine, silver, chlorine, nitrogen, oxygen, aluminium, zinc, potassium, carbon, phosphorus, calcium, gold, silver, iron, fluorine, neon, magnesium, helium, bromine, copper. अच्छा, आप ये सोच के बताइए, अगर अलग तरह के परमाणु आपस में जुड़ेंगे तब क्या होगा? वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।